हर हर महादेव। kedarnath tungnath yatra ट्रिप प्लान। मेरा आज का वीडियो केदारनाथ और तुंगनाथ यात्रा को लेकर जुड़ा है, जिसके माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि आप एक साथ दोनों जगह की यात्रा किस तरह कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। पंच केदार के बारे में तो आप सभी लोग जानते ही होंगे, जिसमें से हमारा केदारनाथ और तुंगनाथ दो ऐसे केदार हैं जिसके दर्शन हर कोई करना चाहता है। और आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो इस बार केदारनाथ के साथ साथ तुंगनाथ के दर्शन भी करना चाहते हैं, लेकिन वो समझ नहीं पा रहे हैं कि वो किस तरह अपनी यात्रा को करें। तो देखिए, मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ और मैं आपको ये भी बताऊँगा कि क्या आपको केदारनाथ धाम के साथ साथ तुंगनाथ की यात्रा के लिए भी यात्रा का रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा। तो ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो बस के माध्यम से अपनी यात्रा करना चाहते हैं। हालांकि जो लोग गाड़ी के माध्यम से यात्रा करना चाहते हैं तो उनका भी सेम रूट रहता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। लेकिन जो बस के माध्यम से यात्रा करना चाहते हैं उनको थोड़ा टाइमिंग अपना इसी हिसाब से रखना पड़ता है ताकि वो उनको टाइम से बस या टैक्सी मिल सके। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं यात्रा के रजिस्ट्रेशन की बात करूंगा। अगर आप केदारनाथ धाम आ रहे हैं तो आपको यात्रा का रजिस्ट्रेशन करना ही पड़ेगा। यात्रा का रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन होता है, आप चाहें तो मेरे माध्यम से भी अपनी यात्रा का रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं तुंगनाथ जाने की और आपको लगता है कि तुंगनाथ के लिए भी यात्रा का रजिस्ट्रेशन होता है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा तुंगनाथ के लिए यात्रा का रजिस्ट्रेशन नहीं किया जाता। आप बिना रजिस्ट्रेशन करे तुंगनाथ जा सकते हैं और वहाँ दर्शन कर सकते हैं। तो अब बात आती है कि आखिर हम अपना किस तरह प्लान बनाएं, किस तरह हम केदारनाथ धाम के साथ साथ तुंगनाथ की यात्रा भी करें। तो देखिए, यहाँ मैं आपको सीधा गूगल मैप पे लेके चलता हूँ। केदारनाथ धाम का प्रोसेस तो आपको पता ही है किस तरह यात्रा की जाती है, बाकी फिर मैं आपको स्टार्टिंग से बता देता हूँ। लेकिन यात्रा का जो ट्रिप प्लान है बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप केदारनाथ और तुंगनाथ की यात्रा पर आ रहे हैं तो आपको गर्म कपड़ों की रिक्वायरमेंट है। इन दोनों जगह आपको ठंड मिलने वाली है, तो गर्म कपड़े आप अपने साथ ज़रूर रखिए। हो सकता है आप में से बहुत से लोग मई में आए और जून में आए और वो सोचे कि उनके यहाँ गर्मी है तो उनको भी वहाँ गर्मी मिलेगी, तो ऐसा कुछ नहीं है। आपको केदारनाथ धाम में भी ठंड मिलेगी और आपको तुंगनाथ में भी ठंड मिलने वाली है। दोनों ही जगह बहुत ठंडी जगह है, तो उसी हिसाब से आप अपने कपड़े लेकर आए। तो सबसे पहले तो देखिए, आपको हरिद्वार से केदारनाथ धाम जाना होगा और उसके बाद केदारनाथ धाम से फिर आपको तुंगनाथ जाना होगा। तो अगर आप हरिद्वार से जाना चाहते हैं, हरिद्वार हो गया है, ऋषिकेश हो गया, तो आपको हरिद्वार या ऋषिकेश से सबसे पहले सोनप्रयाग जाना होगा। हरिद्वार से सोनप्रयाग जाने में लगभग आपको देखिए आठ घंटे लगेंगे। ये कंटिन्यू ये दिखा रहा है सात घंटे, तो बीच में बस रुकती हुई जाती है, तो आप आठ घंटे मान के चलिए। हरिद्वार से जो सोनप्रयाग की बस आपको मिलेगी सुबह आठ बजे भी मिलेगी, छः बजे भी मिलेगी और एक पाँच बजे की बस भी है। फिलहाल यहाँ पाँच बजे की बस ऐड नहीं हो रखी। मैं फ़िलहाल यहाँ से कोई और डेट, यहाँ की मई की डेट हम यहाँ लगा लेते हैं ताकि मैं आपको सही तरीके से दिखा सकूँ। सपोज करिए मैंने पाँच बाईस मई यहाँ लिखी तो देखिए मॉर्निंग की पाँच बजे की बस है जो कि आपको दो बजे के आसपास पहुँचा देगी। और इस बार देखिए बस का किराया बढ़ चुका है, यहाँ ये हज़ार रुपये शो कर रहा है, लेकिन हज़ार रुपये की जो सीट है आपको ये पीछे वाली सीट मिलने वाली है। लेकिन अगर आपको आगे वाली सीट चाहिए तो लगभग आपका यहाँ बारह सौ साठ रुपये का चार्ज लगने वाला है। लेकिन अगर आप इससे सस्ती बुक बस बुक करना चाहते हैं तो आप मेरे माध्यम से बस बुक कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो आपको हरिद्वार से सोनप्रयाग जाना होगा। हरिद्वार से सोनप्रयाग जाने में आपको आठ घंटे लगेंगे और फिर उसी दिन आप सोनप्रयाग से गौरीकुंड जाके स्टे करिए। पहला दिन आपका हरिद्वार टू गौरीकुंड हो जाएगा। अगर आप सोनप्रयाग या गौरीकुंड स्टे करते हैं तो आपको देखिए वहाँ स्टे के ऑप्शन मिल जाते हैं। हालांकि इस गौरीकुंड में थोड़े कम विकल्प हैं, लेकिन सोनप्रयाग आपको कुछ ना कुछ रहने का साधन मिल जाएगा। आप चाहें तो इसकी बुकिंग ऑनलाइन भी कर सकते हैं। ऑनलाइन बुकिंग किस तरह की जाती है इससे जुड़ी वीडियो मैं पहले ही अपने चैनल पर दे चुका हूँ, आप चाहें तो मेरे वीडियो को देख सकते हैं। दूसरे दिन हम गौरीकुंड से केदारनाथ धाम जाएंगे। गौरीकुंड से केदारनाथ धाम जाने में कम से कम आपको पैदल जाने में नौ घंटे लगते हैं। तो आप सुबह जितना जल्दी निकले उतना अच्छा है। अगर आप तीन बजे भी चढ़ाई शुरू करते हैं तो आप लगभग बारह बजे के आसपास बहुत आराम से केदारनाथ धाम पहुंच जाएंगे। दूसरा दिन आप केदारनाथ धाम में स्टे करिए और तीसरे दिन आप नीचे वापसी आ जाइए। दूसरे दिन जब आप केदारनाथ धाम जाएंगे तो वहीं स्टे करेंगे। केदारनाथ धाम में भी आपको स्टे के ऑप्शन मिल जाते हैं। अधिकतर वहाँ आपको स्टे के ऑप्शन टेंट के रूप में मिलेंगे, क्योंकि जो वहाँ के रूम होते हैं रूम तो काफ़ी ज़्यादा महंगे हैं। अगर आप महंगा रूम लेना चाहते हैं तो रूम भी बहुत आराम से आपको मिल जाएगा, लेकिन जो टेंट है टेंट आपको 500 से 1000 के आसपास मिल जाएगा। टेंट की बुकिंग आप चाहें तो ऑनलाइन भी कर सकते हैं। इससे जुड़ा वीडियो मैं पहले ही अपने चैनल पर दे चुका हूँ। तीसरे दिन अगर आप देखिए जल्दी आ जाते हैं नीचे पर तीन बजे के भी आसपास आप आ जाते हैं तो फिर आपको वहाँ से टैक्सी मिलेगी। वहाँ से आपको कोई बस नहीं मिलेगी, आपको वहाँ से जाना है चोपता। मैं आपको मैप पे दिखा देता हूँ। यहाँ देखिए मैंने लिखा है सोनप्रयाग टू चोपता मिनी स्विट्जरलैंड, तो आपको भी यही सर्च करना है। सोनप्रयाग से चोपता जाने में लगभग आपको तीन घंटे का टाइम लगने वाला है। यहाँ मैं आपको पूरा मैप दिखाना चाहूँगा। यहाँ देखिए जब आप सोनप्रयाग से चलेंगे तो यहाँ एक बीच में पुल आता है गुप्तकाशी के पास, जिसे हम कुंड बोलते हैं। ये आपका गुप्तकाशी है। तो यहीं से देखिए एक रोड कट जाता है जो कि आपका ओखीमठ जाता है। ओखीमठ से फिर आप चोपता जाएंगे। अगर मैं मान के चल रहा हूँ बारह या एक बजे तक भी आ गए तो आप शाम के चार बजे तक बहुत आराम से चोपता पहुँच जाएंगे। और फिर आप चोपता या फिर चोपता से पहले और भी जगह पड़ती है वहाँ आप स्टे कर सकते हैं। तीसरा दिन आपका चोपता हो जाएगा। अगर आप चोपता पहुँचते हैं तो चोपता में आपको जो ऑप्शन मिलेंगे वो काफ़ी महंगे मिलने वाले हैं। तो मैं आपको यही सजेशन करूँगा, आप चोपता से पहले कहीं ऐसी जगह रुके जहाँ आपको कम प्राइस में रहने की सुविधा मिल जाए। आप चाहें तो ओखीमठ जैसी जगह भी रुक सकते हैं, लेकिन चोपता ऐसी जगह है जहाँ से आपकी चढ़ाई शुरू होगी। तो अगर आप वहाँ ज़्यादा पैसा दे सकते हैं तो वहाँ आपको रुकने के ऑप्शन मिल जाएंगे। लेकिन मैं आपको फिर बताना चाहूँगा, चोपता ऐसी जगह है जहाँ गिने चुने ही ऑप्शन है, ज़्यादा ऑप्शन नहीं है रुकने के लिए, तो आप इसी हिसाब से अपना प्लान करके जाइए। फिर चौथे दिन आप सुबह मॉर्निंग में जितना जल्दी हो सके अपना वहाँ से यानी चोपता से फिर आप अपना तुंगनाथ का ट्रैक करिए। ये ट्रैक पूरा करने में लगभग आपका तीन से साढ़े तीन घंटा लग जाएगा। अगर आपने केदारनाथ धाम की यात्रा पैदल कर रखी है तो आपको इस यात्रा को करने में किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं होने वाली है। सुबह आप पाँच बजे निकलेंगे, साढ़े आठ बजे तक आप ऊपर पहुँचेंगे। उसके बाद आप दर्शन करके चाहें तो चंद्रशिला भी जा सकते हैं। चंद्रशिला में जाने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला। चंद्रशिला के दर्शन करके आप अपना नीचे वापसी आ जाइए और उखीमठ या फिर आप चाहें जब आप चोपता से रुद्रप्रयाग आएंगे या फिर आप श्रीनगर आएंगे तो वहाँ आपको रहने के काफ़ी सारे विकल्प मिल जाते हैं। वहाँ आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। आपको वहाँ सस्ते ऑप्शन भी मिलेंगे, आपको वहाँ महंगे ऑप्शन भी मिल जाएंगे। कि अगर आप लेट हो गए तो फिर आपको दिक्कत आएगी। और देखिए यहाँ से भी चोपता से भी आपको यहाँ से टैक्सी मिलने वाली है, शेयरिंग टैक्सी आपको मिलेगी, यहाँ से कोई आपको बस नहीं मिलने वाली। तो जिन लोगों को लगता है कि भाई उनको सीधा चोपता के लिए कोई बस मिल जाए तो मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ से आपको कोई बस नहीं मिलेगी। आपको सोनप्रयाग से भी चोपता शेयरिंग टैक्सी में जाना होगा। और फिर चोपता से अगर आपके पास टाइम ज़्यादा होगा तो आप चाहें तो सीधा हरिद्वार भी आ सकते हैं, वरना तो आपका चौथा दिन होगा वो या तो आप श्रीनगर हो सकता है और पाँचवें दिन आप सीधा हरिद्वार वापस आ जाएंगे। ये डिपेंड करता है कि आप तुंगनाथ से कितना जल्दी उतर जाते हैं, क्योंकि जाने में लगभग आपका साढ़े तीन घंटा लगता है और नीचे उतरने में लगभग आपका डेढ़ से दो घंटे में आप नीचे बहुत आराम से उतर आएंगे। लेकिन वो जगह ऐसी है कि वहाँ फिर थोड़ा टैक्सी की प्रॉब्लम हो जाती है, ना तो वहाँ लाइट है ना कुछ है। तो इसी हिसाब से आप अपना इंतज़ाम करके चाहिए। अगर आप चोपता में स्टे करते हैं तो लाइट की सुविधा आपको वहाँ नहीं मिलने वाली। अपने साथ आप पावर बैंक रखिए ताकि आप अपने मोबाइल को चार्ज कर सकें, आपको किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। क्योंकि लास्ट टाइम जब मैं गया था तो मैं हरिद्वार से सुबह जल्दी निकला था और उसी दिन मैं अपना चोपता पहुंच के तुंगनाथ मंदिर के दर्शन करके मैं नीचे वापसी आ गया था। और फिर हम बीच में कहीं रुके थे, हम गुप्तकाशी भी नहीं पहुंच पाए। उत्तरकाशी से पहले ही हम कहीं रुक गए थे बीच में, जहां लाइट की व्यवस्था थी। तो आप इस तरह बहुत ही आराम से अपनी यात्रा का प्रोग्राम बना सकते हैं अगर आप केदारनाथ धाम के साथ साथ तुंगनाथ की यात्रा भी करना चाहते हैं। अगर आपको इन दोनों यात्रा से जुड़े किसी भी तरह की कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी सपोर्ट करूंगा। हालांकि इस यात्रा को आप चाहें तो चार दिन में पूरा कर सकते हैं, वरना पाँच दिन तो देखिए इस यात्रा के लिए हैं। बाकी केवल आपको बस मिलने वाली है। जब आप हरिद्वार से सोनप्रयाग जाएंगे तब आपको बस मिलेगी। सोनप्रयाग से आपको चोपता जाने के लिए टैक्सी करना पड़ेगा और फिर जब आप चोपता से गुप्तकाशी या श्रीनगर आएंगे तब भी आपको वहाँ से टैक्सी मिलने वाली है। श्रीनगर से फिर आप हरिद्वार आ जाइए, वहाँ से आपको बस की सुविधा भी मिल जाएगी, टैक्सी की सुविधा भी मिल जाएगी। तो मुझे उम्मीद है मेरे आज की इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को पता चल गया होगा कि आप केदारनाथ धाम के साथ तुंगनाथ की यात्रा कैसे कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। हर हर महादेव।